घरों में सब्जियां तो कभी ना कभी ना कभी आपने काटी होंगी, अगर आपने नहीं तो आपके घर वालों ने काटी होंगी। आलू को स्लाइस किया होगा या किसी और चीज़ को स्लाइस किया होगा। हम जैसे लोग जो बाहर रहते हैं, we have to do it by our self as well sometimes. So उसके लिए slicing हम यूज़ करते हैं using some kind of cutting knife, और हम स्लाइस कर, स्लाइस करते हैं किसी चीज़ को, समथिंग लाइक दिस, जो आप अपनी स्क्रीन पे भी देख रहे हैं। तो एग्जैक्टली डेटा को भी आप इसी तरीके से स्लाइस कर सकते हैं कहीं से भी। ये तो सिर्फ और सिर्फ छोटे पीसेस बना रहे हैं ना, यहाँ पे आप कहीं से भी स्लाइस कर सकते हैं। एंड आप यकीन करें या ना करें, मैंने पहले ही आपको slicing सिखा दी, अब सिर्फ पढ़ानी है। जो रेंज का फंक्शन था that was actually slicing things, लेकिन इसको और भी अच्छे तरीके से हम समझने वाले हैं। You can also access multiple elements from a sequence using slicing, ठीक है, which involve specifying a range of indices. जैसे मैंने आपको सिंटैक्स slicing का बताया, स्टार्ट एंड स्टॉप बताया था मैंने, आपको उनका स्टेप नहीं मैंने बताया। तो अगर आप एक और कॉलन यूज़ कर लेंगे आगे slicing के तो उसका स्टेप भी आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ चार से दस तक के मेरे पास इंडिसेस आ जाएं, बट हर दूसरा इंडेक्स आए, यानी कि जुफ्त या इवन नंबर्स आए। You can do that and that's easy, very easy, something like this, start, stop and step, ठीक है। This is called, so starting index आपका इंक्लूसिव होता है, यानी कि it comes inside the range. Ending index आपका एक्सक्लूसिव होता है, जो मैंने आपको बताया था ना वहां तक, तो ये एक्सक्लूसिव होगा। Step size is optional, you can skip elements या you can do use it if you want to. अब बड़ा आसान है जी slicing, एक नंबर है दस बीस तीस चालीस पचास साठ, यहाँ पे आप प्रिंट करेंगे एक से चार तक जो हमने पहले किया है, ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाएगा। अगर आप slicing कर रहे हैं तो आप पहले और दूसरे स्टार्ट और एंड को ख़त्म करके आप सिर्फ जुफ्त तादाद लेना चाहें तो यू कैन डू दैट, या हर सेकंड पोजीशन वाला, and you can also slice with negative numbers, ठीक है। अब इसको और भी डिटेल में मैं आपको एक एग्जांपल दे के समझा देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि slicing जो है वो बहुत आसान है। और ये स्क्रीन आपके सामने आ रही है, मैं यहाँ पे इंडेक्सिंग के अंदर ही slicing समझाऊंगा और इसका फिर नाम चेंज हम कर देंगे, ठीक है, जिससे आपको समझ आ जाएगी। अब यहाँ पे मैं slicing लिखता हूँ। slicing बहुत आसान है, सेम किसी भी चीज़ के ऊपर ही हम ये काम कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे मार्कडाउन का एक लिस्ट बनाता हूँ, इज इक्वल टू, इसके अंदर दस बीस तीस चालीस पचास सौ तक कर लेते हैं, ठीक है। ये मैंने लिस्ट बनाई है। And now what I am going to do, I am going to slice thing, और उसके लिए मैं क्या करूँगा, लिस्ट के अंदर स्टार्ट आइटम बताऊंगा। स्टार्ट आइटम मैं लेना चाह रहा हूँ ज़ीरो से, ठीक है, ज़ीरो से लेके मैं लिखता हूँ जनाब नब्बे तक, ठीक है, नाइन्टी तक, स्टेप ऑफ टू, स्टेप का मतलब है हर दो के बाद। लेट्स सी, हमारे पास आ रहा है दस, यानी कि पहले ने आना ही आना है। फिर उसके बाद हमारे पास डायरेक्टरी क्या आ रहा है, तीस, यानी कि बीस स्किप हो गया, दूसरा आ रहा है, यानी कि एक स्किप होके दूसरा आ रहा है, ठीक है। फिर हमारे पास चालीस स्किप हो गया, फिर आ रहा है पचास, फिर हमारे पास साठ स्किप हो गया, सेवेंटी आ रहा है, फिर हमारे पास ये वाला स्किप हो गया और हमारे पास क्या आ रहा है, नाइन्टी। अब आपने एक चीज़ नोट की है, शायद आपने नोट की हो, मैंने यहाँ पे रेंज के अंदर नाइन्टी लिख दिया ज़ीरो से, और आप लोगों के कमेंट्स भी आना स्टार्ट हो गए, लेकिन कोई एरर नहीं आई मुझे। लेकिन आपने एक बार नोट की है, नाइन्टी मैंने लिखा है, अगर नाइन्टी तक जितने भी इंडेक्स हैं वो खुद ब खुद आ जाएंगे, अगर कम मैंने इंडेक्स की रेंज वो ऑटोमेटिकली उसने कंसिडर कर लेनी है। It's similar to writing nothing here. ये फ्लेक्सिबल रेंज है, नाइन्टी के अंदर तो आती आती है ना रेंज, समझ रहे हैं बात को। अगर मैं यहाँ पे से फॉर एग्जांपल zero one two three four five six seven eight ये वाली रेंज देता हूँ, सॉरी मैं यहाँ से थोड़ा सा मसला हो गया यहाँ पे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे दे देता हूँ जनाब माइनस टू की, लेट्स सी, ठीक है जी, अब ठीक है नाइन्टी तक हो रहा है, और मैं बजाय इसके यहाँ से गिनता मैंने यहीं से माइनस टू कर दिया उसे। तो ये भी आप कर सकते हैं positive plus negative and then step. अगर मैं यहाँ पे स्टेप तीन का कर दूँ तो क्या होगा, दो स्किप होंगी, तीसरी प्रिंट होगी। जीरो से स्टार्ट करें, दो स्किप तीसरी प्रिंट, दो स्किप तीसरी प्रिंट, ठीक है। So this is how you can take a sample from big list, big data, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप चाहते हैं कि आपके पास दस हज़ार रोज़ हैं, आप चाहते हैं मेरे पास पचास आए लेकिन हर पंद्रहवीं बीसवीं या तीसवीं रोज़ स्किप हो जाए, so you can do that as well. This is called slicing. और अब आपको मज़े की बात बताऊं, अगर मैं यहाँ पे कुछ ना लिखूं, सिर्फ स्टेप लिख दूं, तो सारी की सारी इंडेक्स इंडिसेस जो हैं वो काउंट होंगी, एंड एट द एंड मेरे पास ये देखिएगा दस आ गया, दो स्किप तीन स्किप, क्योंकि हमने यहाँ पे तीन स्टेप लिए हैं तो यहाँ पे देखिएगा चालीस आएगा, दस आया, एक दो, दो स्किप तीसरी आ गई, फिर दो स्किप फिर आ गई, फिर दो स्किप फिर एंड वाली आ गई। सो ना लगाने का मतलब है एवरीथिंग, लगाने का मतलब है दिस थिंग। लेकिन अगर आप ये कहें कि मैं कुछ ना लगाऊं और यहां पे सिर्फ तीन लिख दूं, this doesn't mean as step. Step के लिए आपको कॉलन लगाने जरूरी हैं, दीज टू कॉलन्स, अदरवाइज ये मेरे पास क्या करेगा, सीधा तीसरा इंडेक्स ला के दे देगा, it will not bring me a range, ठीक है। Colons are required to make a range. यहां तक आपको समझ आ गई? This is called slicing. आसान, बहुत ही आसान, सिंपल, आपको समझ आ गई होगी, ठीक है।